नमस्कार दोस्तों, PathFinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr. Mahipal Singh Rathore और आज इस लेक्चर में मैं आपके साथ black sea के क्षेत्र में बढ़ते तनाव के बारे में चर्चा करने जा रहा हूं। आज यानी कि 23 जून को रशिया के द्वारा एक ब्रिटिश डिस्ट्रॉयर नेवल जहाज पर बम गिराए गए, क्योंकि russian navy को यह लग रहा था कि ये ब्रिटिश जहाज black sea में रशियन टेरिटरी में एंटर कर रहा है। तो इन्होंने वार्निंग शॉट्स दागे इनके ऊपर और काफी हैरानी भरी बात यह है कि सुखोई विमान से भी बम गिराए गए इस जहाज के आसपास। डायरेक्टली जहाज पर बम नहीं गिराए गए, एक चेतावनी के तौर पर उसके रास्ते में या उसके आसपास ये बम्स को गिराया गया है। अब आज के इस तनाव को समझने के लिए आपको पिछले कुछ वर्षों के घटनाक्रम के बारे में एक ब्रीफ आइडिया होना चाहिए। 2014 में रशिया ने यूक्रेन के एक बहुत बड़े हिस्से क्राइमियन पेनिनसुला को अपने कंट्रोल में ले लिया था। इन्होंने जबरदस्ती इस एरिया को, इस क्षेत्र को अपने कंट्रोल में लिया और इसको दुनिया के किसी देश ने रिकॉग्नाइज नहीं किया था, ज्यादातर देशों ने रिकॉग्नाइज नहीं किया था। आज भी लोग क्राइमिया को यूक्रेन का हिस्सा मानते हैं, लेकिन जमीनी हकीकत यह है कि क्राइमिया पर रशिया का कंट्रोल है। और रशिया ने इस एरिया को, इस क्राइमियन पेनिनसुला को अपने कंट्रोल में क्यों लिया था? मेनली क्योंकि black sea से होते हुए मेडिटेरेनियन के अंदर जितनी भी उनकी नेवल पावर है वो कंट्रोल होती है और इसके लिए क्राइमिया बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर रशिया के बहुत सारे नेवल बेस हैं जिसके माध्यम से वो पूरे मेडिटेरेनियन और अटलांटिक ओशन को एक्सेस कर सकता है। अप्रैल 2021 से ही इस क्षेत्र में तनाव बढ़ने लगा है, जब से रशिया ने यह डिक्लेयर किया था कि हम black sea को अगले छह महीने के लिए रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं फॉरेन नेवीज के लिए। इस पर मैंने दो महीने पहले एक लेक्चर भी बनाया था, आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं। तो उस समय पुतिन ने यह साफ कर दिया था कि black sea पर कंट्रोल रशिया का होगा, एक तरह से इनडायरेक्टली ये बात कह दी गई थी। उस समय रशिया ने यूक्रेन वाले बॉर्डर्स पर सैनिकों की तैनाती भी बढ़ा दी थी, black sea में कुछ मिलिट्री एक्सरसाइजेस करी गई थी, काफी एग्रेसिव स्टांस लिया था रशिया ने। तब यूएस और यूके ने जवाब देते हुए ये कहा था कि हम अपने वॉरशिप्स को यहाँ पर भेजेंगे, यानी कि हम अपने दो जंगी जहाज़ों को भेजेंगे। हालांकि यूएस ने उन जहाज़ों को कभी यहाँ भेजा नहीं। और कुछ हफ्ते बाद रशिया ने भी अपने ट्रूप्स को बॉर्डर से वापस पीछे खींच लिया और ऐसा लग रहा था कि ये क्षेत्र फिर से तनाव मुक्त हो गया है। अब क्राइमिया रशिया के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, आप इस मैप के माध्यम से समझ सकते हैं। देखिए, जब ये वाला टेरिटरी इनके कंट्रोल में नहीं था, रशिया के कंट्रोल में, तब रशिया का मैरीटाइम बॉर्डर कुछ इस प्रकार से नजर आता था, जो लाइन मैं ड्रॉ कर रहा हूं मैप पर। लेकिन अब क्राइमिया इनके पास आने के बाद से ये इनका मैरीटाइम बॉर्डर बन चुका है। अब सी ऑफ एजोव में कायदे से यूक्रेन को भी एंट्री मिलनी चाहिए, लेकिन यहां पर कर्च स्ट्रेट के माध्यम से रशिया सी ऑफ एजोव में जाने वाले हर नेवल जहाज को रोक सकता है, उसको ब्लॉकेड कर सकता है। तो इसीलिए एक तो यूक्रेन की ये वाली जो टेरिटरी है फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेज ये इनके हाथ से अब जा चुकी है, यहाँ पर ये कोई भी डिफेंस माउंट नहीं कर सकते। लेकिन ये वाला जो तट है यूक्रेन का, ओडेसा के आसपास, यहाँ पर अभी भी इनके कुछ इंपॉर्टेंट नेवल बेसेस हैं और यहाँ पर यूके और यूएसए के भी नेवल बेस हैं। तो इन देशों ने भी अपने यहाँ पर कुछ नेवल जहाज़ों को तैनात कर रखा है। अब इसी मिलिट्री बेस से यूके का एक डिस्ट्रॉयर जा रहा था जॉर्जिया की तरफ यहाँ पर, लेकिन यहाँ कहीं पर बीच में Russia ने दावा किया है कि ये जहाज हमारे टेरिटोरियल वाटर्स के अंदर एंटर कर गया और इसीलिए हमने इस पर हमला किया है। आज अगर क्राइमिया यूक्रेन के कंट्रोल में होता तो ये घटना कभी होती ही नहीं, लेकिन क्राइमिया की इंपॉर्टेंस शायद अब आप इस मैप के माध्यम से समझ पा रहे होंगे। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूं कि Unacademy ऐप पर आप मुझे इस आईडी पर फॉलो कर सकते हैं। वहां पर मेरे प्लस कोर्स या Special Classes के अपडेट्स आपको वहां प्राप्त हो जाएंगी और सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर मेरा हैंडल है महिपाल राठौड़। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको pathfinder underscore UPSC Telegram channel पर मिल जाएगा। आप वहां पर जाने के लिए इस क्यूआर कोड को भी स्कैन कर सकते हैं। Unacademy सब्सक्रिप्शन पर इस वक्त महा सब्सक्रिप्शन ऑफर ऑनगोइंग है, जिसके तहत आपको जीएस और ऑप्शनल के कंबाइंड कोर्स पर, जिससे आपकी पूरी UPSC exam की तैयारी हो जाती है, उस पर 35% डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आप महिपाल कोड यूज करेंगे तो आपको ये 10% डिस्काउंट मिलेगा। तो आपको ये वाली प्राइसेस भी पे नहीं करनी है। अगर आप एक साल का कोर्स लेते हैं फॉर ऑप्शनल प्लस जीएस तो आपको 51,700 रुपीस का पड़ेगा। और इस वक्त इस कोर्स को लेने का फायदा ये है कि आपको एक्सटेंडेड वैलिडिटी मिलेगी मेंस 2022 तक, तो आपको ऑलमोस्ट डेढ़ साल का वैलिडिटी यहाँ पर मिल जाएगा। इन कोर्सेज को आप ईएमआई ऑप्शन पर भी अवेल कर सकते हैं और 20 किताबों का एक पूरा सेट इनके साथ अब आपको फ्री में मिलेगा। हमने एक नई टेस्ट सीरीज भी स्टार्ट करी है जिसमें टोटल 80 टेस्ट हैं, 50 प्रीलिम्स ओरिएंटेड और 30 मेंस ओरिएंटेड टेस्ट हैं। इसको ज्वाइन करने के बाद आपको कोई टेस्ट सीरीज लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। This will be a comprehensive test series for the entire year. एक साल ये टेस्ट सीरीज चलने वाली है और अभी 30 जून से पहले पहले अगर आप 1 ईयर सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उसके साथ आपको ये टेस्ट सीरीज फ्री में मिल जाएगी। सब्सक्रिप्शन लेते ही आप Unacademy के रेगुलर बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपका पूरा सिलेबस कवर करवा दिया जाएगा एक सिस्टमैटिक फॉर्मेट में। हिंदी, इंग्लिश और बाइलिंगुअल तीनों ही भाषाओं में बैचेस हर हफ्ते स्टार्ट होते हैं। अब 23 जून को Russia के डिफेंस मिनिस्ट्री ने अनाउंस किया था कि हमने एक ब्रिटिश डिस्ट्रॉयर जहाज पर वार्निंग शॉट्स फायर किए। Russia ने आरोप लगाया है कि ब्रिटेन का ये जहाज हमारे यानी कि रशियन वाटर्स में एंटर कर रहा था। ये घटना क्राइमियन पेनिनसुला के केप फियोलेंट के नजदीक हुई थी। इसमें Russia ने कहा है कि ये जहाज हमारे यानी कि रशियन वाटर्स में एंटर कर रहा था, जबकि ब्रिटेन ने कहा है कि हमारा जहाज अंतर्राष्ट्रीय समुद्री मार्ग पर चल रहा था, इंटरनेशनल वाटर्स में था, कहीं पर भी Russia के टेरिटोरियल वाटर्स में हमने एंटर नहीं किया है। ब्रिटेन का ये जहाज एक डिस्ट्रॉयर है, इसका नाम है एच एम एस डिफेंडर और ये यूके कैरियर स्ट्राइक ग्रुप का हिस्सा है जो इस वक्त इंडो पैसिफिक एरिया में तैनात है। लेकिन ये जहाज इस कैरियर स्ट्राइक ग्रुप से थोड़ा सा अलग है इस वक्त और black sea में अपने एक अलग मिशन पर है। तो ये जून 2021 में ही अनाउंस किया गया था कि टेम्परेरीली ये जहाज यहाँ पर black sea में तैनात रहेगा और इसके पीछे रीजन ही यही है कि अप्रैल से यहाँ पर थोड़े सा तनाव बढ़ा हुआ है। ये जहाज यूक्रेन के ओडेसा पोर्ट से रवाना होकर जॉर्जिया की तरफ जा रहा था, यानी कि इसका लगभग ये रास्ता था और इसी बीच में ये घटना हुई है।
ओडेसा में इस जहाज़ पर तैनात यूके के ऑफिशियल्स ने यूक्रेन की नेवी के साथ कुछ एग्रीमेंट साइन किए जो पिछले साल ही इन्होंने फाइनलाइज कर लिए थे, लेकिन अब इस पर काम चालू होगा। तो यूके की नेवी यूक्रेन के नए जहाज़ों को तैयार करने में मदद करेगी और पुराने जहाज़ों को रिफर्बिश करवाएगी। इस प्रकार से ब्रिटेन यूक्रेन की नेवी को मजबूत करने में सहायता दे रहा है। अब ये घटना हुई है केप फियोलेंट के पास में, ये नाम याद रख लेना, केप फियोलेंट क्राइमिया में स्थित है। हो सकता है कि ज्योग्राफी बेस्ड ही ये क्वेश्चन आ जाए कि केप फियोलेंट कहाँ पर है। UPSC को इस प्रकार के सवाल पूछना बहुत पसंद है, तो केप फियोलेंट क्राइमियन पेनिनसुला पर स्थित है। रशिया के रक्षा मंत्रालय ने ये बयान दिया है कि जब ये ब्रिटिश जहाज हमारे टेरिटोरियल वाटर्स में एंटर हुआ तब हमने इसे चेतावनी देते हुए दो वार्निंग शॉट्स फायर किए। उसके बाद भी जब ये पीछे नहीं हटा तो फिर सुखोई 24 फाइटर जेट से इसके रास्ते में या इसके आसपास चार बॉम्ब गिराए गए। तो ये काफ़ी एक बड़ा डेवलपमेंट है। जनरली नेवल वॉरफेयर में अगर फाइटर जेट्स को बुलाया जाता है तो मामला काफ़ी गंभीर है। तो चार बॉम्ब गिराए गए डिफेंडर के पाथ में, यानी डायरेक्टली जहाज़ पर नहीं, उसके आसपास, उसे चेतावनी देने के लिए कि तुम वापस चले जाओ यहाँ से। लेकिन फिर भी ये जहाज़ वहाँ से नहीं हटा। दूसरी ओर यूके की डिफेंस मिनिस्ट्री ने अपना अलग स्टेटमेंट जारी किया है। इन्होंने ये कहा कि कोई वार्निंग शॉट फायर नहीं हुआ है डिफेंडर पर, हमारा जहाज़ नॉर्मली जा रहा था, यूक्रेनियन टेरिटोरियल वाटर्स में था और रशिया के टेरिटोरियल वाटर्स में था ही नहीं, और कोई वार्निंग शॉट्स हम पर नहीं दागे गए हैं। और इनका ये मानना है कि रशियंस जो है उस एरिया में कोई मिलिट्री एक्सरसाइज कर रहे थे और उसी में उन्होंने वो वार्निंग शॉट्स दागे होंगे। एचएमएस डिफेंडर के ऊपर कोई भी गोला नहीं दागा गया है, कोई वार्निंग शॉट्स नहीं दागा गया है, ना ही कोई हवाई जहाज से बॉम्ब गिराया गया है। अब आप रशिया की बात को सच माने या यूके की, वो आपके ऊपर निर्भर करता है। लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि NATO और रशिया में ये कॉन्फ्लिक्ट क्यों बढ़ रहा है। देखिए, रशिया के बॉर्डर्स पर इस प्रकार के कॉन्फ्लिक्ट पिछले कई सालों से देखे गए हैं, लेकिन उनमें खास बात ये होती है कि कभी भी इस प्रकार से ओपन फायरिंग नहीं होती है। बहुत कम ऐसे इंस्टेंसेस हुए हैं जब ओपन फायरिंग हुई है बॉर्डर्स या मैरीटाइम बाउंड्रीज को लेकर। black sea क्षेत्र में तीन NATO मेंबर्स के बॉर्डर्स हैं, टर्की, रोमानिया, बल्गेरिया। आप इस मैप में देख सकते हैं, ये है black sea, ये है रशिया, ये है यूक्रेन, और यहाँ पर जो ब्लू कलर में आपको कंट्रीज नजर आ रहे हैं ये सभी NATO के मेंबर्स हैं। तो ये है टर्की, ये रहा बल्गेरिया और ये रहा रोमानिया। तो इस प्रकार से black sea में NATO का भी अच्छा खासा दबदबा है, क्योंकि ऑलमोस्ट आधा black sea NATO मेंबर्स का बॉर्डर है। इसीलिए यहाँ पर यूएस, यूके और अन्य NATO सदस्यों के जहाज आते जाते रहते हैं और वो यूक्रेन को सपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं पिछले छः सात सालों से, जब से क्राइमिया का एनेक्सेशन किया गया है। लेकिन शीत युद्ध के बाद ये पहली घटना है जब रशिया ने अपने आप एक्नॉलेज किया है, अपने आप ये बात मानी है कि हाँ, हमने किसी NATO के जहाज के ऊपर लाइव एम्यूनिशन का इस्तेमाल किया है। That is why it is a big deal. शीत युद्ध समाप्त होने के बाद पिछले तीस सालों में कभी भी किसी रशियन जहाज ने डायरेक्टली किसी NATO कंट्री के नेवल शिप के ऊपर इस प्रकार से फायर नहीं किया है। तो ये बताता है कि किस तरह से मिलिट्री इंसिडेंट इस क्षेत्र में बढ़ते जा रहे हैं और रशिया और पश्चिमी देश, जिसका इनडायरेक्टली मतलब है कि NATO देशों के बीच में तनाव बढ़ रहा है। रशिया के मिलिट्री एनालिस्ट का कहना है कि इस प्रकार के हथियारों का इस्तेमाल रशिया जनरली नहीं करता है, ये एक अनयूजुअल एस्केलेशन है अगर ये हुआ है तो, क्योंकि यूके ने साफ मना कर दिया है कि ऐसी कोई घटना नहीं हुई है, लेकिन रशिया की डिफेंस मिनिस्ट्री ने खुद स्टेटमेंट जारी करके कहा है कि इस प्रकार की घटना हुई है। यूके का जो रिस्पॉन्स है उसको एनालिस्ट कह रहे हैं कि वो मानने को तैयार इसीलिए नहीं है क्योंकि शायद असली में उनके आसपास जब बॉम्ब गिरे हैं तो इसका मतलब है कि उन्होंने कहीं ना कहीं मिसकैलकुलेशन करी है। हो सकता है कि वो रशियन वाटर्स में एंटर हो गए हों गलती से, या फिर जब बॉम्ब्स गिरे तो वो इस बात को दुनिया को नहीं बताना चाहते कि भाई हमारे आसपास हमारे जहाज़ के ऊपर बॉम्ब गिराए गए हैं। अब इस पूरे तनाव का सबसे बड़ा असर पड़ेगा यूक्रेन पर। यूक्रेन के फॉरेन मिनिस्टर ने भी इस घटना की निंदा करी है। इन्होंने बताया कि ये रशिया की एग्रेसिव पॉलिसी को साफ तौर पर बताता है और कहता है कि ये सबसे बड़ा खतरा है यहाँ पर यूक्रेन को ही है। ये सारी चेतावनी यूक्रेन को जारी करी जाती है और इसके पीछे एक इनडायरेक्ट रीजन भी मैंने आपको बता दिया है कि यूक्रेन और यूके के बीच में नेवल कोऑपरेशन बढ़ रहा है, तो शायद इसी के लिए रशिया इस प्रकार के इंसिडेंट्स को अंजाम दे रहा है। तो इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। आपको इसका पीडीएफ इन दोनों टेलीग्राम चैनल्स पर मिल जाएगा। अगर आप भारत के बेस्ट एजुकेटर्स से लाइव पढ़ना चाहते हैं तो Unacademy सब्सक्रिप्शन को अवेल कर सकते हैं। प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन है और इन सभी पर आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप महिपाल कोड यूज़ करेंगे। और अभी जो ऑफर्स चल रहे हैं उनका भी आप फ़ायदा उठा सकते हैं। एक लिमिटेड सीट का बैच बना है, ट्वेंटी थर्ड जून को बना है। इसमें अगर आपको ज्वाइन करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तीन फ्री टेस्ट सीरीज़ हैं, इनको अवेल कीजिए, इनसे आपका प्रीलिम्स का स्कोर बढ़ेगा। हर रविवार को कॉम्बैट होता है, कॉम्बैट में हिस्सा लेकर आप स्कॉलरशिप जीतने का मौका रखते हैं। Thank you very much for watching this, have a great day.